हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे आलू भरवा पराठे। तो मैंने आलू भरवा पराठे के लिए आलू को पहले बॉईल कर लिया है। अभी हमारे आलू अच्छे से बॉईल हो गए हैं। अब इसे हम कुकर से निकाल कर तैयार कर लेते हैं। तो अभी बहुत ज़्यादा गर्म थे और मैंने, मुझे ना सुबह ही ब्रेकफास्ट में बनाने थे। तो जल्दी से हम मतलब बनाने हैं पराठे और आलू को छीलने में लगे टाइम। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इतना टाइम नहीं था कि मतलब ठंडा होने के लिए छोड़ दें। तो यहाँ पर मैंने एक फॉक की सहायता से इसमें आलू को इस तरीके से लगा करके छील लेंगे, इसका छिलका हटा देंगे, इससे कि हाथ भी नहीं जलेगा और आसानी से इसका छिलका अलग हो जाएगा। तो मैं इसी तरीके से सारे छिलके ना अपने आलू से अलग कर लेती हूँ। और ये बेस्ट तरीका रहता है, जैसे कि हमें जल्दी बनाना रहता है ब्रेकफास्ट, टाइम नहीं होता है कि आलू ठंडा हो तभी उनका छिलका हटाएँ। तो मैं इस तरीके से छिलके हटा देती हूँ आलू के, जब जल्दी रहता है तो। तो मैं इसी तरीके से आलू छील करके कर लेती हूँ तैयार। और फिर इसे हमें थोड़ा सा ठंडा भी करना रहता है। अगर हम तुरंत ही मसाले मिला देते हैं गरम आलू में तो फिर मतलब उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है, क्योंकि अगर गरम आलू में हम मसाले मिलाएँगे तो उसका जो आलू का जो मसाला बनता है उतना अच्छा नहीं बनता। पहले थोड़ा ठंडा हो जाने दें, उसके बाद ही आप इसमें मसाले मिलाएँ। तो यहाँ पे आलू का छिलका मैंने हटा दिया था। अब इसे हम इसी फोक से अच्छे से मतलब आलू को तोड़ करके साइड में रख देंगे। मसाले में बाद में मिलाऊँगी। जब तक ये ठंडा होंगे जब तक मैं आटा गूँथ कर तैयार कर लेती हूँ। इतनी देर में ही ये ठंडे हो जाएँगे, इसलिए मैंने इनको तोड़ दिया। आप चाहो तो इन्हें ग्रेट भी कर सकते हो, मैंने ग्रेट नहीं किया, मैं इसी तरीके से बनाती हूँ और परफेक्ट आलू के पराठे बनते हैं हमारे बिना फटे। तो यहाँ पर ही मैंने आटा लगा दिया था और अब हमारा जो आलू हैं जो वो भी ठंडे हो चुके हैं। अब इसमें हम मिला लेते हैं मसाले। तो मसाले में मैं सबसे पहले इसमें मिला रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर, और मिर्च का आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। और मैंने एक से दो हरी मिर्च ली थी, ज़्यादा तीखी हरी मिर्च नहीं है इसलिए मैंने दो तीन ऐड किया है। और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए थोड़ा सा आमचूर पाउडर, आधा चम्मच, आधा चम्मच ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चाट मसाला और आधा चम्मच गरम मसाला। अगर मेरे, मैंने इसमें धनिया ऐड नहीं किया है, हरा धनिया जो होता है मेरे पास में था भी नहीं और मैं मतलब मुझे बच्चे कम खाते हैं धनिया, इसलिए मैंने ऐड कम करती हूँ। तो आपके पास में धनिया है तो आप ज़रूर ऐड करें, धनिया का टेस्ट फ्लेवर भी बहुत अच्छे आते हैं आलू के भरवा पराठे में। तो यहाँ पे मैंने आटा भी तैयार कर लिया है। अब आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा पराठा जितना भी आपको बनाना है आटा ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पहले इसे बेल लेते हैं, उसके बाद इसमें हम आलू का पराठा सॉरी मसाला भरेंगे। तो मैंने एक चम्मच भरा है, थोड़ा मतलब जितना आटा है उतना ही हमें आलू का मसाला लेना है, तभी पराठे का टेस्ट अच्छा आता है। अच्छे से हमें इसे बंद करना है इस तरीके से। अगर आप अच्छे से इसी तरीके से बंद करेंगे तो हमारा पर, मसाला बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा। पहले हमें अच्छे से बंद करना, आटे को थोड़ा सा सॉफ्ट ही लगाना है, तभी आलू का मसाला बाहर नहीं निकलेगा। ये ट्रिक रहती है।
और हमें जब बेलते समय तो बीच में से बेलन लगा करके बेलना है, किनारे से नहीं बेलना है तो हमारे पराठे का मसाला और आलू का पराठा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। आप देख सकते हैं मैंने अपना पराठा बेल के तैयार कर लिया है। अब इसे हम रखते हैं तवे पर और हमने अपना पराठा तवे पर डाल दिया है। अब इस पर हम घी ऑयल जो भी आप लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। पहले हम इसे अच्छे से दोनों साइड से पकाएंगे बिना घी या ऑयल लगाने से पहले, तभी हमारा पराठा एकदम से क्रिस्पी और बढ़िया बनेगा, करारे करारे पराठे बनेंगे। आप पहले अगर आप इस पर ऑयल लगा दोगे तो उतना क्रिस्पी नहीं बनता है। पहले दोनों साइड से पकाने के बाद में ही इस पर घी या ऑयल लगाएं। तो मैं देसी घी में ही बनाती हूँ पराठे। तो अब मैं इस पर देसी घी ऐड कर दे तो थोड़े ज़्यादा ही लगता है, तभी पराठे अच्छे बनते हैं। तो सेम इसी तरीके से दोनों साइड में अच्छे से लगा लेते हैं घी। और उसके बाद गैस को लो मीडियम फ्लेम पर ही मैंने रखा है। और ये देख सकते हैं कितने अच्छे से पराठे बनके हमारे तैयार हो रहे हैं। एकदम फूले फूले पराठे बनेंगे। हमारे घर में मतलब इसी तरीके के पराठे खाए जाते हैं, बिल्कुल एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी सॉफ्ट जैसे बिल्कुल भी कोई नहीं खाता है। अच्छे से ही सेकना पड़ता है। ये देख सकते हैं एकदम अच्छे से फूल गया था पराठा। और इसे देखिए कितना करारा पराठा बन के हमारा तैयार हो गया है। और आप इसे दही, हरी चटनी, सॉस जैसे भी आपको पसंद है सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपने पराठे बना करके सेम तरीके से तैयार कर लेते हैं। एकदम परफेक्ट पराठे हमारे तैयार हैं। और जब मैंने आलू का मसाला बनाया था तो मैंने नमक भी टेस्ट के हिसाब से ऐड किया था। आपको मैंने मतलब वो सूट नहीं हो पाया था। आप सोचोगे कि आलू मतलब नमक तो डाला ही।